armaan malik की फैमिली पर आए दिन नए नए आरोप लगे जा रहे हैं। इसके बाद अब भी कुछ ऐसा आरोप armaan malik की फैमिली पर लगा है। ये आरोप सिर्फ ना armaan malik की फैमिली payal पर बल्कि उनके बेटे चीकू पर भी लगा हुआ है। दरअसल एक रिएक्शन चैनल जो कि अधिकतर लाइव करती है, उन पर एक लड़की ने आकर कुछ payal malik के खिलाफ बयान दिए हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा संगीन है। अगर उन बयानों की पुष्टि होती है तो शायद payal को जेल भी हो सकती है। दरअसल armaan malik के घर में एक बच्ची काफ़ी टाइम पहले काम करती थी जिसकी उम्र लगभग 14 से 16 साल बताई जा रही है। उस बच्ची ने आकर ये बयान दिया है कि जो payal है वो उसके साथ में गंदी हरकतें करती थी, उससे बहुत ज़्यादा काम करवाया करती थी। इतना ही नहीं, उसने payal ने उस लड़की के साथ में बहुत ज़्यादा मारपीट की है। इसी बीच में उसने चीकू का नाम लेते हुए भी कहा है कि उनका बेटा उस वक्त छोटा था, वो मुझसे बहुत ज़्यादा बदतमीजी करता था, वो भी मेरे साथ मारपीट करता था, गाली देता था और इतना ही नहीं, जब मैं नहाने के लिए जाती थी तो वो गेट खोल के देखता था। ऐसे ही आरोप payal के ऊपर लगाए हैं। हालांकि उसने और किसी मेंबर के बारे में कुछ भी नहीं कहा है, लेकिन जो ये आरोप payal के ऊपर लगाए जा रहे हैं काफ़ी ज़्यादा संगीन हैं। पर इस पर अभी भी कुछ भी payal और उनकी फैमिली का किसी का भी कोई बयान नहीं आया है। शायद इसके बयान की अभी तक कोई पुष्टि नहीं हुई है। लड़की कौन है, कहाँ रहती है, इसके भी कोई खुलासा नहीं हुआ है। लड़की बिहार की बताई जा रही है और जो कि पहले armaan malik के घर में काम करती थी। लेकिन जल्दी payal से उम्मीद करते हैं कि इसकी तरफ से वो खुलासा ज़रूर करेगी, क्योंकि आए दिन जब भी payal malik और उनकी फैमिली पर कोई भी इल्ज़ाम लगाते हैं वो लोग आकर इस चीज़ की सफाई ज़रूर देते हैं। हालांकि इस पर अभी कोई भी कानूनन कार्रवाई नहीं की गई है, क्योंकि बच्ची जो है वो काफ़ी ज़्यादा डरी हुई है और वो कार्रवाई नहीं करना चाहती। लेकिन हम भी इन, इस खबर की कोई भी पुष्टि नहीं करते, क्योंकि जो भी ये खबर आ रही है वो एक बच्ची का बयान है जिसने सिर्फ एक इंटरनेट पर आकर किसी के सामने ये बयान दिया है। इस पर कुछ भी कानूनन कार्रवाई नहीं दी गई है, इसलिए इस खबर की कोई भी पुष्टि नहीं होती। हालांकि ये खबर सुनने में थोड़ी अटपटी लगती है कि कोई महिला क्या किसी बच्ची के साथ में ऐसी हरकतें कर सकती है। हाँ, payal पर यह पहले आरोप नहीं है जो इस तरीके की मारपीट के लगे हैं। इससे पहले भी payal पर काफ़ी आरोप लगे हुए हैं। इतना ही नहीं, payal पर उनकी ननंद, बड़ी ननंद के साथ भी मारपीट के आरोप लगे हुए हैं। तो माना यह भी जा सकता है कि जो मारपीट के आरोप लगे हैं शायद वो सच हो सकते हैं, लेकिन जो हरेसमेंट के जो आरोप है उनकी कोई भी तुलना नहीं की जा सकती। कुछ भी उनके लिए सत्यता उनमें नज़र नहीं आ रही है। लेकिन फिर भी देखना ये होगा कि अब armaan malik के तरफ से इस चीज़ के लिए क्या कार्रवाई की जाएगी या फिर क्या भी रिएक्शन आने वाला है।